नमस्कार, मैं रितेश कुमार। आज हम इस वीडियो में स्पेशली oja 3136 जो कि महिंद्रा ने अभी oja सीरीज़ के साथ में सात ट्रैक्टर लॉन्च किया, उसमें से एक ट्रैक्टर, इसके बारे में हम अभी विस्तार से जानेंगे। और इस oja सीरीज़ के बारे में हमने एक डिटेल वीडियो बनाया हुआ है, आप डिस्क्रिप्शन में जाकर उस वीडियो को या फिर हमारे चैनल में जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। उसमें oja सीरीज़ में क्या-क्या फीचर्स मिलेंगे उसको काफ़ी अच्छे तरीके से बताया गया है। और इसके पहले जो oja सीरीज़ के tractors पर वीडियो बनाया गया है उसमें प्रोजा, मायोजा, रोबोजा, इन सभी चीज़ों का क्या मतलब है ट्रैक्टर में, ये सभी चीज़ों को विस्तार से, ये सभी चीज़ों को अच्छे से बताया गया है। तो आप एक बार उस वीडियो को ज़रूर देख लें। तो चलिए दोस्तों, अब oja 3136 के बारे में बात कर लेते हैं। इसका जो ओवरऑल लुक है और डिज़ाइन है, ये कम्प्लीटली नया डिज़ाइन किया गया है और इस डिज़ाइन को महिंद्रा ने मित्सुबिशी के साथ में मिलके बनाया है। और इन tractors का जो डिज़ाइन है इसे उन्हीं लोगों ने डिज़ाइन किया है जिन लोगों ने अभी महिंद्रा में आने वाली न्यू कार जैसे कि स्कॉर्पियो एन, इन सभी को डिज़ाइन किया है। उन सभी ने मिलके ही इस ट्रैक्टर को डिज़ाइन किया है, जिस वजह से इसका लुक्स जो है काफ़ी बेहतर देखने को मिलता है। और इसमें फ्रंट में आपको चार प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिल जाएगा और इसमें भी सिंगल पीस बॉनेट ही आता है। तो चलिए अब इसके इंजन के बारे में जान लेते हैं। इसमें अभी कितने सीसी का इंजन आया है इसको कहीं पर भी नहीं बताया गया है। जब भी हमें इसके बारे में जानकारी मिलेगा तो हम आगे वीडियो में उसको बता देंगे या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका जो सीसी है इसको मेंशन किया जाएगा। खैर, इसमें हमें three cylinder natural aspirated engine देखने को मिल जाता है, जो कि 36 एचपी का पावर 2500 इंजन रेटेड आरपीएम पर प्रोड्यूस करता है। और इस ट्रैक्टर का जो टॉर्क है वह 121 न्यूटन मीटर का है, मतलब इसका जो परफॉर्मेंस है आपको ठीक ठाक मिल जाएगा। और इसमें फ्यूल सप्लाई के लिए इनलाइन फ्यूल पंप ही दिया गया है। और यहीं इसके गियर बॉक्स को देखें तो इसमें 12 फॉरवर्ड प्लस 12 रिवर्स गियर मिल जाएगा, वो भी कांस्टेंट मेश गियर बॉक्स के साथ में। और इसके रेंज लीवर में देखें तो आपको हाई लो और क्रीपर का ऑप्शन मिल जाएगा और वहीं स्पीड लीवर में वन टू थ्री फोर मिल जाता है। इसके अलावा इस ट्रैक्टर में आपको सिंको शटल शिफ्ट लीवर दिया हुआ है, जो कि बिल्कुल ही स्मूथली वर्क करता है। हमने बहुत से ट्रैक्टर को चलाकर देखा है जिसमें सिंको शटल शिफ्ट लीवर आता है, तो उसको फॉरवर्ड और रिवर्स करना काफ़ी आसान होता है नॉर्मल शटल शिफ्ट लीवर के मुकाबले। खैर, इसमें जो क्रीपर गियर दिया हुआ है उसकी मदद से आप इस ट्रैक्टर को कम से कम स्पीड में चला सकते हैं। बहुत से ऐसे इंप्लीमेंट आते हैं जिसके लिए आपको ट्रैक्टर का जो गति है वो काफ़ी कम चाहिए होता है, तो उस कंडीशन में आप इसके क्रीपर गियर को यूज़ कर सकते हैं। और क्रीपर गियर की मदद से यह ट्रैक्टर 0.3 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल सकता है, मतलब एक घंटे में केवल 300 मीटर का ही दूरी तय करेगा। तो यह भी एक काफ़ी अच्छी बात है। और दोस्तों, जब भी हमारे यहाँ यह ट्रैक्टर अवेलेबल हो जाएगा तो इसके ऊपर लाइव रिव्यू वीडियो जल्द से बनाकर लाया जाएगा। और किसान साथियों, अगर आप महिंद्रा के कोई भी tractors का लाइव रिव्यू वीडियो देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन में क्लिक करके या फिर डिस्क्रिप्शन में जाकर महिंद्रा tractors के सभी वीडियोस को देख सकते हैं। हमने लगभग सभी tractors पर लाइव रिव्यू वीडियो बनाया हुआ है। और यही oja 3136 के पीटीओ की बात करें तो इसमें इकतीस दशमलव नौ एच पी का सिक्स स्पैन पीटीओ देखने को मिल जाएगा और इसमें ई पीटीओ दिया हुआ है। इसका मतलब इसका जो पीटीओ क्लच है इसको इलेक्ट्रॉनिकली कंट्रोल किया जाएगा और यह एक बटन की मदद से ऑपरेट होता है और इसमें ऑटो पीटीओ का भी फंक्शन मिल जाता है। मान लो कभी आप पेस्टिसाइड छिड़काव कर रहे हैं, उस कंडीशन में आपने ऑटो पीटीओ ऑन कर दिया है तो उस टाइम पर जब आप ट्रैक्टर को टर्न लेंगे तो उस समय पीटीओ ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा, जिससे आपका पेस्टिसाइड भी बर्बाद नहीं होगा और जब पीटीओ बंद हो जाएगा तो कहीं ना कहीं डीजल का भी बचत होगा। तो यहाँ पर आपका जो दवाई का छिड़काव करते हैं उसका भी बचत हो जाएगा और डीजल का भी। इसके अलावा मान लो आप रोटावेटर चला रहे हैं और जब आपने रिवर्स गियर लगा दिया तो उस टाइम पर इसका जो पीटीओ है ये ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा। तो ये फंक्शन आते हैं इसमें, जो कि आपको इस कैटेगरी के कोई भी ट्रैक्टर में देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन एक चीज़ तो मानना पड़ेगा कि महिंद्रा चाहे अपना कार हो या फिर अपना ट्रैक्टर, उसमें फीचर्स देने में कभी भी नहीं हिचकिचाता है। इसका ट्रैक्टर हो या फिर कार्स, इसमें आपको बहुत से नए नए फीचर्स पहले ही देखने को मिल जाते हैं। खैर, अगर इसके पीटीओ स्पीड की बात करें तो शायद इसमें 540 स्टैंडर्ड और रिवर्स पीटीओ का ऑप्शन मिल जाएगा। इसमें 540 स्टैंडर्ड और 540 इकोनॉमी का ऑप्शन मिल जाएगा। और यहीं इसके पीटीओ का जो क्लच है, इसमें वेट क्लच यूज़ किया गया है, जिसकी वजह से काफ़ी स्मूथली और प्रिसाइज काम होगा। और इसके रियर टायर की बात करें तो बारह चार चौबीस के आपको रियर टायर देखने को मिल जाएगा। और इस ट्रैक्टर में आपको 950 केजी का लिफ्टिंग कैपेसिटी मिल जाता है। इसके अलावा इसमें ऑटो लिफ्ट का भी ऑप्शन मिल जाएगा। मतलब जब आप इसके ऑटो इम्प्लीमेंट लिफ्ट को ऑन कर देंगे उस कंडीशन में, आप मान लो कल्टीवेटर चला रहे हैं और आपने रिवर्स गियर लगा दिया तो ये जो इम्प्लीमेंट है वो ऑटोमेटिक ऊपर हो जाएगा। इससे आपको बार बार लीवर को छेड़ना नहीं पड़ेगा। जैसे कि पुराने tractors में क्या होता है, जब हम रिवर्स गियर लगाते हैं तो हमें रिवर्स गियर लगाते समय ही उसके पोजीशन कंट्रोल लीवर को भी कंट्रोल करना पड़ता है। तो यहाँ पर इस ट्रैक्टर में आपको काफ़ी ज़्यादा आराम मिलने वाला है। इसके अलावा इसमें ई क्यू एल मिल जाएगा, मतलब electronic quick lift and lower switch, जिसकी मदद से आप एक बटन की मदद से ही इम्प्लीमेंट को उठा सकते हैं और नीचे रख सकते हैं। जैसे कि यहाँ के tractors में लिफ्टोमेटिक आता है, बिल्कुल उसी तरह से ये वर्क करता है, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक बटन होने की वजह से ये काफ़ी आरामदायक भी रहेगा। और इसके फेंडर में आपको स्विच मिल जाते हैं, जिसकी मदद से आप इसके लोअर लिंक आर्म्स को कंट्रोल कर सकते हैं, जो कि इम्प्लीमेंट अटैच करते समय काफ़ी सुविधाजनक हो जाएगा। और यही इसके एक्सल की बात करें तो इसके फ्रंट में आपको बेवल गियर के साथ में एक्सल मिल जाएगा, जिसका टर्निंग रेडियस काफ़ी कम होता है, जिस वजह से आप इसे छोटे से छोटे जगह पर आसानी से घुमा सकते हैं। और इसके रियर में शायद इपिसाइक्लिक एक्सल देखने को मिलेगा या फिर इन बोर्ड रिडक्शन, दोनों में से किसी एक के साथ में यह आने वाला है। और किसान भाइयों, आप ऐसे अगर किन्हीं को इसके बारे में मालूम हो कि इसके रियर में कौन सा एक्सल आता है तो हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और आप में से जिन भी किसान भाइयों को किसी ट्रैक्टर के बीच में कन्फ्यूजन है तो आप हमारा नया चैनल आज़ाद ट्रैक्टर में जाकर देख सकते हैं। वहाँ पर लगभग बहुत से ट्रैक्टरों का उसके कैटेगरी के हिसाब से कंपैरिजन किया गया है और आगे भी करते रहेंगे। तो आपको अगर किसी tractors का कंपैरिजन वीडियो चाहिए तो हमें कमेंट बॉक्स में जाकर बता सकते हैं, हम उस पर ज़रूर वीडियो बनाएंगे। और उस चैनल का लिंक आपको आई बटन और डिस्क्रिप्शन दोनों जगह पर मिल जाएगा। और इस ट्रैक्टर में इसके हाइड्रोलिक और स्टीयरिंग के लिए शायद सेपरेट पंप देखने को मिल जाएगा। और यही अगर इसके स्टीयरिंग की बात करें तो इसमें हमें डबल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी स्मूथ होते हैं। और जो ट्रैक्टर का ग्राउंड क्लियरेंस है ये भी काफ़ी सही होने वाला है। इसके अलावा इस ट्रैक्टर में भी आपको GPS track location plus diesel monitoring इस प्रकार के सभी फीचर्स मिल जाएंगे। मतलब आप इस ट्रैक्टर का लाइव लोकेशन देख सकते हैं कि आपका ट्रैक्टर कहाँ काम कर रहा है। और आप इसमें एक जियो फेंस भी बना सकते हैं, मतलब इस एरिया से बाहर आपका ट्रैक्टर नहीं जाना चाहिए ऐसा करके भी। और उस एरिया से आपका ट्रैक्टर अगर बाहर जाता है तो आपके मोबाइल पर नोटिफिकेशन आ जाएगा। इसके अलावा डीजल मॉनिटरिंग मिल जाता है, मतलब आपके ट्रैक्टर में कितना डीजल है वो प्रॉपर आपके मोबाइल में बताते रहेगा। और उसमें कभी अचानक से डीजल कम हो जाता है तो उस कंडीशन पर आपके मोबाइल में नोटिफिकेशन आ जाएगा, जिससे आप समझ जाएंगे कि या तो डीजल की चोरी हुई है या तो फिर कहीं पर डीजल निकला जरूर है। तो ये सभी फीचर्स इस ट्रैक्टर में भी मिल जाएंगे। और अगर इसके ब्रेक्स की बात करें तो इसमें भी आपको ऑटो वन साइड ब्रेक का फीचर्स मिल जाएगा। मतलब जब आप ट्रैक्टर को फील्ड में चलाते समय जब टर्न करेंगे तो उस समय आपके टर्निंग के हिसाब से रियर व्हील में ब्रेक अप्लाई होता जाएगा, ताकि आपका जो टर्निंग रेडियस है वो कम से कम हो सके। और अभी नॉर्मल ट्रैक्टर में क्या होता है, जब हम टर्न ले लेते हैं उस समय हमें स्टीयरिंग प्लस ब्रेक दोनों को कंट्रोल करना पड़ता है, जो कि काफ़ी थकान भरा प्रोसेस होता है। तो इस फीचर से किसान भाइयों को यहाँ पर भी सहूलियत मिलने वाला है। और इसके जितने भी मैंने आपको फीचर्स बताया, जैसे auto PT on off, auto implement lift, one side brake, ये सभी के बटन्स जो है आपको फेंडर में देखने को मिल जाएगा। और इसमें जो position control, draft control lever है ये भी काफ़ी स्मूथ दिया हुआ है। जैसे जेसीबी में एक्सीलेटर आते हैं उस तरह से ही स्मूथ इसमें यह होने वाला है। और इसमें आप काफ़ी प्रिसाइजली इम्प्लीमेंट कितने गहराई में जाकर काम करना चाहिए उसको सेट कर सकते हैं। और इसका जो automatic draft and draft control जो सेंसर है ये भी काफ़ी एडवांस दिया हुआ है, जो कि फील्ड में काफ़ी अच्छे से वर्क करेगा। तो महिंद्रा ने इस ट्रैक्टर में किसी भी तरह से कोई कमी नहीं छोड़ा है, चाहे वह इसका इंजन हो, गियर बॉक्स हो, हाइड्रोलिक हो या पीटीओ, सभी चीज़ इसमें काफ़ी एडवांस दिया हुआ है। और हाँ किसान भाइयों, ओजा सीरीज़ में जितने भी tractors आते हैं या फिर आएंगे वो सभी केवल फोर व्हील ड्राइव के साथ में ही आएंगे। और इन सभी tractors को इंटरनेशनल क्वालिटी के हिसाब से बनाया गया है, क्योंकि ये सभी tractors यहाँ से बाहर बहुत से कंट्री में एज इट इज़ ऐसा ही एक्सपोर्ट किया जाएगा। इसमें कोई भी फेरबदल नहीं होगा। मतलब जो बाहर में tractors चलेंगे महिंद्रा के, वही tractors इंडिया में भी रहेंगे, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो दोस्तों oja 3136 का कहानी जो था इतना ही है। इसके अलावा अगर आपके मन में और भी कुछ डाउट इसके रिलेटेड रह जाते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और वैसे भी हम इसका लाइव रिव्यू वीडियो जल्द ही लाने वाले हैं, तो वहाँ पर भी सभी चीज़ों को क्लियरली बता।